प्यारे विद्यार्थियों नमस्कार। Equivalent weight of Na2CO3 यानी sodium carbonate का इक्विवेलेंट वेट अभी हम कैलकुलेट करना सीख रहे हैं। तो दोस्तों इक्विवेलेंट वेट का फॉर्मूला आप जानते हैं क्या रहता है, मॉलिक्यूलर मास। देखिए इसका आइडेंटिफाई कीजिए, ये आपका एसिड है, बेस है और साल्ट है। तो यह साल्ट है, साल्ट के लिए क्या रहेगा, टोटल चार्ज ऑन। देखिए फॉर्मूला चेंज होता रहता है, ठीक है। ऊपर के ये तो सेम रहेगा, मोलर मास आएगा सब में, लेकिन नीचे क्या आ जाएगा, एसिड के लिए अलग आएगा, बेस के लिए अलग आएगा, साल्ट के लिए अलग आएगा, ठीक है। तो इसका विशेष रूप से ध्यान रखें। Total charge on Na plus और CO3 two minus, okay. तो देखिए पहले तो हम इसका मोलर मास कैलकुलेट करते हैं। तो एक सोडियम के लिए कितना रहता है 23, कार्बन का कितना होता है 1 2, ऑक्सीजन का कितना होता है 1 6। तो दो सोडियम है तो कितना आ जाएगा 2 मल्टीप्लाई 23 प्लस कार्बन के लिए कितना है 1 2, एक ऑक्सीजन के लिए 3 है तो सॉरी एक ऑक्सीजन के लिए 1 6 है तो 3 के लिए क्या हो जाएगा, 3 मल्टीप्लाई हो जाएगा। अब देखिए एक सोडियम पर चार्ज कितना है 1, तो दो के लिए कितना हो जाएगा 1 मल्टीप्लाई 2, ओके। तो कितना आ गया डिवाइड में नीचे 2 आ गया। ऊपर देखिए टोटल कर लेते हैं, ठीक है, छियालीस प्लस बारह प्लस अड़तालीस कितना आ गया एक सौ छः, नीचे डिवाइड कितना है 2, कितना आ गया आपका 53। तो इस प्रकार से आपका Na2CO3 का इक्विवेलेंट वेट अभी हमने कैलकुलेट किया। धन्यवाद।